जोहार आज इस मंच पे इंडिया जो आप देख सकते हैं उत्तर से लेके दशिन तक पूरप से लेके पशिम तक पूरा यहां समागम है विबिन विबिन लोग विचारों उमीदों आशाओं के साथ जुड़ाईए हमारा इंडिया है और यहां आए सभी जन सैलाब जो हमारे सामने बैठे हैं धूम पे जो अब रात हो चुकी है और इतनी कड़ी मैनत जो हम लोगों को मिलती है आज यहां मंच पे आसीन जितने मानेगण है वो आपके दुआरा चुने जाते हैं लोगों को कि आपका प्यार आपका स्ने और आपका आशिरवाद आने वाले जुनाबों में अपने बविश्य को अगर आपको चिंता है तो उसको बदल करके दिखाए क्योंकि सामने में जो ताना शाही शक्ति खड़ी है वो आपके अधिकारों और हक का हनन करने के लिए खड़ी है क्योंकि जिस तरीके से महराष्ट्र में भी लोगों को खरीद कर यहां की सरकार तोड़ी गई लेकिन जारखंड में हमारे महागटबंदन के सभी विधायकों ने मिलकर उस शक्ति को दिखाया कि जितनी भी बड़ी शक्ति क्यों ना आ जाए जारखंड की सरकार को हिला नहीं पाई है चहरा पतल गया है चमपई चाचा जी यहां बैठे हैं हेमन जी के नेत्रुत्व में पिछले चार वर्सों से जितनी कल्यांड कारी योजनाय बनाई गई है जिसमें महिलां, बेटियों, बच्चों, बुजर्गों, दिव्यां सब के लिए योजनाय है और आज उसी योजनाओं को आगे बढ़ाते हुए हमारे वर्तमान माने मुक्यमंत्री जी चमपई चाचा जी अग्रसर है उसको तेजी से बढ़ा रहे हैं जिस शर्यंत्र से आज मेरे पती को जेल में डालने का प्रयास किया गया आने वाले समय में बहुत सारे और भी लोग होने वाले हैं उनका नाम जुड़ने वाला है लेकिन मेरी यही दर्ख्वास्त है सभी पार्टी के लोगों से सभी गड़माने लोगों से सभी जनसाला वों से जो सामने बैठे हैं कि आपको लड़ना नहीं आपको दरना नहीं है क्योंकि आज जार्खंड में एक लाइन बहुत में मशूर हो रही है जार्खंड जुकेगा नहीं और आज इस श्रिवाजी पार्ख के एतिहासिक मैदान से मैं उस्ताना शाहि शक्ती के खिलाफ ये कह जैना चाहती हूँ इंडिया जुकेगा नहीं और इंडिया रुकेगा नहीं हमारे मानिया राहूल गांदी जी की महीनों की ताकत जो आप से मिली है अपना पसीना बहा के उन्होंने किया आप लोगों को अपने साथ जोड़ करके किया आज मैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद और आभार करती हूँ क्यूंकि उन्होंने मनिपूर की उस धर्ती को चुना जहां उस समय आग लगी हुई थी मैं एक आदिवासी वक्त से आती हूँ उस समय मनिपूर का जो हाल हो रहा था खासकर महिलाओं के साथ जो हाल हो रहा था उसकी सूद लेने वाला कोई नहीं था आज भी वहां कि राजसरकार मूख है केंद्र सरकार मूख है लेकिन हमारे मानिया राहुल गांदी जी कहिते इतना बड़ा है उनको वो पीड़ा दिखी और वोनोंने उस धर्ती को चुना जिसके लिए मैं आपको बहुत बहुत आभार करती हूँ मेरे ससुर जी शीपू सोरेन जी उन्होंने भी महाजनों के खिलाफ उस लड़ाई को लड़ा था और आज हेमन सोरेन जी भी उसी लड़ाई को लड़ते लड़ते आज जेल के अंदर चले गए लेकिन हमारी यहां की महागड़बंधन सरकार आज उन्होंने दिखा दिया जारखंड पीछे नहीं है जारखंड का वो कद्दावर नेता जो आज यहां से शक्ती लेके गया था आज भले वो जेल के पीछे है लेकिन आने वाला वक्त आने वाला चुनाव यह दिखा देगा कि जारखंड में अब भाजपा का कमल कभी नहीं खिलेगा वहां आगर रहेगा तो महां गटबंदन की सरकार रहेगी अंद में आप सभी को बहुत बहुत धनेवाद है बहुत बहुत जोहार है जय हिंद जय जारखंड